की ताज पोशी खड़गे आज सम्भालेंगे कॉंग्रेस अधिक्षपद खड़गे आज अपचारिक रूप से सम्भालेंगे कबान सोनिया राहम गांधी समय कई लेता मौजूद रहें कि तो कि अज़न करने के लिए पोट चुके है राजगाट। अब कर आपके सामने आज अधिक्ष की ताज कोशी होनी है। और खड़गे आज समालेंगे कॉंग्रेस अधिक्ष का पद और अधिक्ष पद समालने से पहले राजगाट पऊंचे है। सोनिया राहूल गांदी समयत का इनेता आज उनके ताज़ पोशी में मौजू पहने वाले हैं पदवहन करने से पहले राज़गाट मुझ चुके हैं वाली का अजुन खडगे आज कॉंग्रेस अध्यक्ष की ताज़ पोशी होनी है मलिका अजुन खडगे आज से कॉंग्रेस अध्यक्ष पद का सम्भालेंगे पदभार खडगे आज अप्चारी ग्रुप से कमाल समालेंगे सोनिया राहूल गानी समयत कई कॉंग्रेसी नितावापोद मौजूद रहेंगे कई कॉंग्रेसी कारिकर्ता आज मौझूद रहने वाले हैं, कॉंग्रेस के लिए एक बेहत खास दिन आज माना जा रहा है, खड़गे आज कॉंग्रेस पत का भार संभालने वाले हैं, उप्चारी क्रूप से कमांद संभालेंगे, आज से मलिका जुन खड़गे लगवग बाइस साल के बाद कॉंग्रेस में कोई गैर गांधी परिवार से अध्यक्ष का पत सम्हालेंगी और इसे लेकर के कॉंग्रेस में भी खुशी की लहर है कॉंग्रेस के कारिकर्ताव में भी खुशी की लहर है आज कॉंग्रेस अध्यक्ष की ताज पोशी होनी है वालिकार जुन खड़ गे आज अब चार एक रोग से कॉंग्रेस अध्यक्ष पत्ता भाज सम्हालेंगे कि दिल्ली से बड़ी कबार आज कॉंग्रेस अध्यक्ष की ताज पोशी होनी है मईलिकार्जुन खड़ गे आज कॉंग्रेस अध्यक्ष का पत्ता सम्हालेंगे एक दाज आपचार एक रूपसे कमान सम्हालेंगे इससे पहले राजखाट पहुंच चुके हैं कॉंग्रेस अथ्याच्पद का भार समालने से पहले मलिकारजुन खडगे और उनके साथ कुछ लेता जो है राज हाट पहुंच चुके हैं आज अप्चारे के उपसे कमान समालेंगे मलिकारजुन खडगे लगवग 22 साल के बाद कॉंग्रेस की पार्टी में गैर गांधी परिवार से कोई अध्यक्ष बनने जा रहा है इस बात की कॉंग्रेस पार्टी में भी खुशी है कॉंग्रेस कारिकर ताउन में भी खुशी है और यह पूरा देश देखना चाहता है कि गैर गांधी परिवार से अगर कोई अध्यक्ष बनता है फिर क्या बदलाव आते हैं कॉंग्रेस पार्टी में मलिकारजुन खड़के आज कॉंग्रेस की कमांद समाने वाले हैं सोनिय राहल गानी समयत का यूटा आज मौझूद रहेंगे मलिकारजुन खड़के का अध्यक्ष बनना परिवारबाद का आरोप लगाने वाली बीजेपी के लिए एक जवाब है आपको बता दे कि वहीं अध्यक्ष के तोर पर उनका कारिकाल बहुत मुश्किल भरा रहने वाला है हलांकि ये तो सभी जानते हैं कि दोजार ट्रॉमिस के लोग सबाचनाव से पहले यारे उनके सामने दो साल के भीतर कॉंगर्स को फिर से जिवीत करने की चुनावती मिली है और ये टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मलिकारजुन खड़के की राजखाट की तस्वीर है कॉंगर्स अद्यक्ष के ताजपोशी होने से पहले मलिकारजुन खड़के राजखाट पहुचे हैं उनके साथ तमाम कारकरता तमाम नेता मौझूद है अद्यक्षपत की कमान समालने से पहले मात्मगादी बापु को शुर्थाज़ी देने के लिए पहुचे हैं इसके बाद कॉंग्रेस अद्यक्ष पद की कमान समालेंगे मलिकारजुन खड़के आज कॉंग्रेस अद्यक्ष के तौर पर पद समालेंगे कॉंग्रेस में लगभग 22 साल के बाद गांधी परिवार से बाहर का कोई कॉंग्रेसी अद्यक्ष चुना गया है उनका अधिक्ष बनना परिवार वाद का आरोप लगाने वाली बीजेपी के लिए एक जवाब है वही अधिक्ष के तोर पर उनका जो कारिकाल है बहुत मुश्किल भरा रहने वाला है 2024 के लोकसवाच चुराओं से पहले यानि कि उनके सामने दो साल के भीतर ही कॉंग्रेस को फिर से जीवित करने की चुनौती है